Hey guys, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ rooh afza केक की रेसिपी और इसके ऊपर जो जेल है उसको भी हम बताएंगे। बहुत ही झटपट बनने वाली रेसिपी है ये और ये केक बहुत ही टेस्टी लगता है। पार्टी हो या बर्थडे पार्टी हो, आप उसमें भी बना सकते हैं। तो एक बार आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं फटाफट से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इधर मैं पहले तो ये बूरा ले लेती हूँ, शक्कर का बूरा होता है, शक्कर से थोड़ा सा कम मीठा होता है। तो ये ले लेंगे हम चार स्पून और इधर दो स्पून ले लेंगे तेल और इसको मिक्स करेंगे। थोड़ा सा हम इसमें डाल देंगे वनीला एसेंस, दो से तीन बूंद, और इसको हम मिक्स कर लेंगे और इसमें थोड़ा थोड़ा दूध डालेंगे। तो हम इकट्ठा दूध नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा डालेंगे। तो अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और इधर अब हम डालेंगे मैदा, सॉरी मैदा नहीं, rooh afza. तो ये एक स्पून भर के हम rooh afza डाल देंगे। तो जो rooh afza होता है वो भी मीठा होता है, तो उसके हिसाब से हम शक्कर डालेंगे इसमें। तो ये देखिए मिक्स कर दिए, पिंक कलर सा आ गया है अच्छा सा। अब इसमें हम डालेंगे आटा। तो फ्रेंड्स इधर मैं मैदा नहीं यूज कर रही हूँ, आटा से बना रही हूँ केक ये। तो इधर मैं एक कप छोटे वाले कप में मैदा ले ली हूँ, सॉरी आटा ले ली हूँ। और इधर ले ली हूँ मैं बेकिंग पाउडर और ये हाफ स्पून बेकिंग सोडा ले ली हूँ। इसको मिक्स कर लेंगे और अच्छे से छान लेंगे। तो ये देखिए छान लिए हैं। अब थोड़ा सा हम इसमें डाल देंगे नमक हल्का सा और इसको मिक्स कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स अच्छे से हमारा जो बैटर है ना वो रेडी हो गया है। तो कुछ हमें ऐसे ही चाहिए, देख रहे हो आप बैटर। और इसमें अब हम डाल देंगे लास्ट में ये विनेगर है जिसको सिरका भी बोलते हैं। और बस इसको डालने के बाद ना हमें बहुत ही हल्के हाथ से मिक्स करना है, ज़्यादा मिक्स नहीं करना है। इधर मैं एक ये ऐसा टिफ़िन है इसको ले लेती हूँ। इधर मैं तेल से ग्रीस कर दी थी उसको और ये सारा बैटर हम इसमें डाल देंगे और इसको ना टैप करेंगे थोड़ा सा। और इधर मैं कुकर भी चढ़ा दी थी तो वो भी अच्छा गर्म हो गया है पाँच मिनट के लिए। और इसमें नीचे हम स्टैंड रख दिए हैं और इसको डाल देंगे। और इधर हम सीटी निकाल देंगे, सीटी या रबड़ जो भी आप चाहो निकाल सकते हो। तो मैं इधर रबड़ निकाल दी हूँ और इसको अब हम तीस मिनट के लिए पकने देंगे। तीस मिनट बाद ही चेक करेंगे, बीच में नहीं चेक करेंगे।
तो देख लेते हैं टूथपिक डाल के या नाइफ़। तो ये देखिए केक हमारा जो ना अच्छे से पक गया है, बिल्कुल साफ़ निकल रहा है और देख रहे हो आप फूला भी अच्छा है। तो बस इसको हम निकाल लेंगे और ठंडा होने देंगे। तो ये देखिए केक हमारा ठंडा हो गया है। अब साइड से नाइफ़ से हम लूज़ कर लिए हैं जिससे आराम से हमारा केक निकल जाए। तो ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, बहुत ही स्पॉन्जी बना हुआ है। ये देखिए फ्रेंड्स, और ये आटे का केक है, बहुत ही अच्छा लगता है, आप ज़रूर ट्राई करना। और इधर हम बना लेंगे। तो इधर मैं जेल बना लूँगी। तो गैस को इधर हम बंद ही रखे हैं। तो इधर पहले तो हम एक कप बड़े वाले जो कप होते हैं उसमें पानी ले लिए हैं। आप जितना बनाना चाहते हो ना उसके हिसाब से ले सकते हो। और इधर मैं ले ली हूँ कॉर्नफ्लोर पाउडर, एक एक स्पून ही ली हूँ। एक एक से दो स्पून ले लेंगे हम शक्कर इसमें, क्योंकि rooh afza भी डालेंगे उससे ये मीठा रहेगा, इसलिए हम ज़्यादा नहीं डालेंगे शक्कर। और इसको अच्छे से मिक्स होने देंगे। उसके बाद हम गैस को चालू करेंगे। तो इधर अब गैस को चालू कर लेते हैं और इधर हम उसको ना हल्का सा गाढ़ा होने देंगे, ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है, बस हल्का सा ही गाढ़ा करना, जेल जैसा हमें बनाना है इसको। तो आप कलर देख रहे हो, बहुत ही सुंदर सा कलर आया है। जितना भी पकता जाएगा ना उतना अच्छा इसका कलर आता जाएगा। तो ये आप देख रहे हो गाढ़ा हो गया है। गैस को इधर हम बंद कर देंगे। ठंडा होने के बाद ये और भी गाढ़ा हो जाएगा। अब इधर हम अपना केक ले लेते हैं, उसको कट करते हैं। तो दो भागों में इधर कट करूँगी, मतलब तीन भाग हो जाएँगे इसके। तो पहले तो मैं इसे नाइफ़ से देख लेते हैं कैसे काटना है, मतलब कितना कट लगाना है किधर से। तो ये हम ऐसे कर लेंगे पहले चारों तरफ से, फिर इधर हम एक थ्रेड लेंगे और उससे हम कट करेंगे। बहुत ही आसानी से कट हो जाता है थ्रेड से, आप ज़रूर ट्राई करना ऐसे। तो ये देखिए ऐसे और ऐसे डाल देंगे बीच में और ऐसे खींच देंगे तो बहुत ही आराम से और बहुत ही स्मूथली से ये निकल जाता है। तो ये देखिए एक पार्ट निकल गया है। अब एक और हम ऐसे कट कर लेंगे। तो ये देखिए कट कर लिए हैं। अब इधर मैं क्या करूँगी, क्रीम रखूँगी इसमें। पहले एक पार्ट रखेंगे, ऊपर से क्रीम लगा देंगे और इसको अच्छे से हम फैला देंगे। तो आपको इधर ना क्या करना है, मैं भूल गई थी, क्रीम लगाने के पहले ना आपको पानी और ये शक्कर घोल के ना एक सिरप बना लेना है। उससे आप करोगे ना तो उससे आपका केक जो बहुत ही सॉफ्ट रहेगा। और इधर हम जो जेल बनाए थे ना उसको हम थोड़ा-थोड़ा ऐसे डाल देंगे इसमें, जिससे ये बहुत ही अच्छा लगे खाने में।
अब इधर हम दूसरा वाला रखेंगे ऊपर से। तो ये देखिए, और क्रीम लगा देंगे। तो मैं आपको जो बताई हूँ ना फ्रेंड्स, वो ज़रूर करना, मैं भूल गई थी। तो शुगर सिरप जो होता है ना, बस उसको ही आप करोगे ना ऊपर से तो बहुत ही सॉफ्ट रहेगा आपका केक। तो पहले तो हम क्रीम को अच्छे से इसमें लगा देंगे, फिर ऊपर से जेल डाल देंगे। बस वैसे ही हमें करते जाना है। तो ये देखिए हो गया है। अब लास्ट वाला जो है हमारा उसको रख देंगे केक को। तो ये रख दिए हैं और थोड़ा सा दबाते हुए ऐसे अच्छे से इसमें भी वापस हम करेंगे। तो ये लास्ट वाले में मैं शुगर सिरप लगा दी थी, मुझे ध्यान आ गया था तो। और उसके बाद इधर मैं फिर से वो क्रीम लगाऊंगी। तो अच्छे से पूरा लगा देंगे इसमें। और इधर हमें क्रीम अच्छे से मतलब चारों तरफ से लगाना है। तो ये देखिए मैं लगा दी हूँ। अब इसको अच्छे से हम बराबर कर लेते हैं, सेफ अच्छे से मतलब। और जो हम जेल बनाए हुए थे इसको मैं फ्रिज में रख दी थी थोड़ा सा दस पंद्रह मिनट के लिए सेट होने के लिए, जिससे क्रीम हमारी सेट हो जाए। और इधर हम जेल डालेंगे, तो पहले हम थोड़ा सा डालेंगे, पूरा नहीं डालेंगे इकट्ठा। तो ये देखिए ऐसे डाल देंगे, ये थोड़ा सा लाइट कलर हो जाएगा ना, फिर ऊपर से हम डालेंगे तो कलर आ जाएगा अपना पिंक कलर से। तो ये देखिए, और फिर से हम इसको थोड़ा सा ना फ्रिज में रख देंगे पाँच मिनट के लिए बस सेट होने के लिए। और उसके बाद हम ना फिर से ये देखिए डाल दिए थे ऊपर। और इधर हम ना स्प्रिंकल ले रहे हैं, स्टार वाले हैं, तो उनको हम ऐसे साइड से लगा देंगे, आधे पे ही हाफ में लगाए हैं। तो ये केक हमारा बहुत ही अच्छा सेट हो गया है। अब इसको हम आपको कट करके दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और बहुत ही अच्छा बना था केक। तो आप देख रहे हो ना, बहुत ही अच्छे से ये कट भी हो गया है और देखने में भी कितना सुंदर लग रहा है ये केक। तो आप इसमें कुछ भी डिज़ाइन बना सकते हो या प्लेन भी ऐसे रख सकते हो, बहुत ही अच्छा लगता है। तो मैं आपको कट करके अब दिखाती हूँ। तो ये देखिए। तो फ्रेंड्स I hope अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना friends, please. Okay friends, bye, take care.